उजयन के दो मासूम अपनी मा के एक्स्ट्रा मेरिटल अफैर के जगडे में पिस रहे हैं बच्चे फिलहाल बालगरे में हैं प्रेमी के पास से लौटी मा दो साल की बेटी या पास साल के बेटे में से किसी एक को रखने की ही बात कर रही है वो चाहती है कि एक बच्चा पती रखे लेकिन पती किसी भी बच्चे को रखना नहीं चाहता महिला का बेटा उसके पहले पती से है बेटी दूसरे पती से है वही पिछले चार महिने से महिला अपने प्रेमी के साथ रह रही है उजयन के देशाई नगर की रहने वाली ये महिला बच्चों से अस्पताल जाने की बात कहकर प्रेमी के साथ चली गई थी जिसके बाद अपने शोचल मीडिया अकाउंट पर लिखा था कि बच्चों को उनके पापा को दे देना वहीं शुरुआती के 6 दिनों तक पड़ोसी उने बच्चों की देखरे की वहीं मामले में महिला का कहना है कि वह अस्पताल में भरती थी इसी बीच पती दोनों बच्चों की देखभाल के लिए ले कर गये थे एक दिन रखने के बाद उसके घर के बाहर उन्होंने अकेले ही बच्चों को छोड़ दिया जहां उसे समाचार के माध्यम से पता चला कि बच्चों को पड़ोसी संभाल रहे हैं बताया चाता है कि महिला का पती रेलवे का करमचारी है उसने बताया कि पतनी उससे शादी करने से पहले भी एक शादी कर चुकी है पात साल का बेटा उसके पहले पती से है पात साल पहले उससे शादी की उसने बताया कि हम दोनों की बेटी है जिसके बाद वो प्रेमी के साथ रहने आ गई एक हपते पहले दोनों बच्चों को छोड़ कर वो चली गई थी जिसके अगले दिन बच्चों को उसके दिसाई नगर इस्थित घर पर छोड़ाया था बिरो रपोर्ट विरा 24 नियूस नियूस देखी वेसे ही मैंने अपने मुले में फोन लगा के पता करा तो उनने बोला कि बच्चे रोड़ पे भावी और मैं येसे उज्जेन आ गई अमें शनीवार के दिन ट्रेंज से यहां उतार शुकी थी और जब से में घुमरी हूँ अब बच्चों का द्यान रखना तो चार महीने से यह पालन पोसन यह कर रहे था है अब इसे मोरिया के साथ तो आज यह में क्यों करूं सर एक बेटा तो आपका भी है नए बच्चा आपका भी उसमें आपको रखना जी एक लड़की मेरी है हां उनको रखना नका इस सामने वाला जब केरिया था कि मेर रखूं और दोनों बच्चे तो नहीं रखना चाहता है अब आप अपनी रखना चाहते हैं तो मे केसा रखूं सर